साथियों, कोई पचड़े में नहीं पड़ता, जहां पर कोई भी बात कंट्रोवर्सी की आती है, क्या ठीक क्या गलत, ये शुभ वो अशुभ, और दामन बचाने की कोशिश करता है हर कोई, वहीं पर Dr Anand Bhardwaj जाकर खड़ा हो जाता है चट्टान की तरह, आपके मन के जितने भी वहम होते हैं उन सबको दूर करने के लिए। हुआ क्या, एक ने बोला ये पक्षी पालो, दूसरे ने कहा ये पक्षी पालो, तीसरे ने कहा इसको मत पालो, उसको निकाल दो, उसको बाहर कर दो। साथियों, पालने की बात तो बहुत दूर, यहां तक कि जब चित्र लगाने की, फोटो या पेंटिंग लगाने की बात आई तो फिर क्या हुआ कि अपनी अपनी ढपली, अपना अपना राग। जब कोई चीज कंट्रोवर्सी में फंस जाती है तो हर कोई उस टॉपिक को टच करना पसंद नहीं करता अपने बचाव के लिए, लेकिन मैं उसी टॉपिक पर ज्यादा ध्यान देता हूं जिसका जवाब आपको मिलना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि वही तो ढूंढ रहे हैं आप। इस वीडियो में यही बताऊंगा मैं। आज का टॉपिक पक्षियों के बारे में, शुभ और अशुभ के शिकंजे में कौन फंसा पक्षी, इनकी पेंटिंग कितनी अशुभ और कितनी शुभ। पालने की बात नहीं करेंगे, केवल पेंटिंग की बात करेंगे। चलते रहिए इस वीडियो पर, आखिर तक मजा आ जाएगा। आपको कहेगा आपका दिल कि हाँ आज वो वीडियो मिला जिसको ढूंढ रहे थे हम बरसों से। बहुत बहुत स्वागत साथियों आप सबका मेरे इस चैनल पर। मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, नमस्कार करता हूं आप सबको। आप सब आते हैं मेरे चैनल पर और मेरा हौसला बढ़ाते हैं, क्योंकि आप सब एक बहुत बड़ी संख्या में सब्सक्राइबर हैं मेरे और चाहने वाले हैं, मुझे लाइक करते हैं और मेरी हर वीडियो को करते हैं आप शेयर। हाँ, अगर आप पहली बार आए थे और आपके दिल को ये कहे कि हाँ वीडियो में मजा आ गया डॉक्टर भारद्वाज जी के, तो अभी कर लेना सब्सक्राइब, क्योंकि कोई भी वीडियो ऐसा हो सकता है जो कि आपकी जिंदगी में रोशनी भर दे, तरक्की भर दे, जीवन को बदल दे। आइए हम बात करेंगे पक्षियों के बारे में। पक्षियों के बारे में क्या बात करेंगे? पक्षियों के चित्र के बारे में। घर में बहुत सारे पेंटिंग होते हैं, पोस्टर होते हैं हमारे घर में, कौन सा होना चाहिए कौन सा नहीं होना चाहिए। नेट खोलकर बैठेंगे तो उधेड़बुन खत्म नहीं होगी, सुबह से लेकर रात हो जाएगी, डिसाइड भी नहीं कर पाएंगे। आज हम डिसाइड करने के लिए यहाँ पर खड़े हुए हैं कि कौन सी फोटो, कौन सी पेंटिंग पक्षियों की अच्छी होती है। सबसे पहले तो आप देखिए कि जितने भी बर्ड्स होते हैं सब प्रकृति के देन है, सब के सब नेचर में। जैसे इंसान को जीने का हक है वैसे पक्षियों को जीने का हक है। ये वो सीन है जिसको यूनिवर्सल सीन बोलते हैं हम। ये देखिए बहुत सारे पक्षी निकल चुके हैं अपने अपने घोंसले से, अपने अपने क्षेत्र की तरफ जा रहे हैं, आनंद लेंगे जीवन का, अपने उन्मुक्त उड़ेंगे आसमान में, आज़ादी का मजा लेंगे, दाना चुगेंगे और उसके बाद शाम होगी, संध्या के समय अपने घर आ जाएंगे। अच्छा पोस्टर, एक बहुत अच्छा पोस्टर जितना अपने घर में लगाएं, लेकिन लगाएं केवल पूरब की दीवार पर, क्योंकि उगता हुआ सूरज है वो बताता है ईस्ट को।
इसके बाद गोरैया, जान ले ली इंसान ने इसकी। हमारा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ऐसा कहा जाता है कि जो ई एम आर है, जैसे फ़ोन बने, जब से हमारी ऐसी चीज़ें बनी जो कि इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के साथ साथ बढ़ते चले गए हम लोग, तो एनवायरनमेंट में, वातावरण में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस फैलते चले गए। तो जब वो फैले तो उनसे जो सबसे पहला असर पड़ा, जो सबसे पहले प्रभाव में आए, वो आए जुगनू। जुगनू आपने सुने होंगे, जिसको पटबीजना भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम होते हैं उसको, नाइट फ्लाई बोलते हैं, बहुत चीज़ें होती हैं उसकी। तो वो ख़त्म हो गए धीरे धीरे, क्योंकि झेल नहीं पाए। उसके बाद जो गुरैया थी हमारे घर की, ये भी धीरे धीरे गायब सी हो गई, एक तरह से विलुप्त सी हो गई। बड़ी मुश्किल से दर्शन होते हैं। मैं तो कभी जाता हूँ, कहीं से जा रहा होता हूँ और मुझे कहीं गुरैया अगर मान ले बैठी कहीं मिल जाती है, तो मैं तो ड्राइवर से कहता हूँ ज़रा रोको दो मिनट के लिए, मैं ज़रा इनके दर्शन कर लेता हूँ गुरैया के, इनके फ़ोटोग्राफ ले लेता हूँ। मुझे बहुत अच्छी लगती है और बहुत शौक है इनका, क्योंकि पुराने समय में हमें याद है जब घर में रोशनदान हुआ करते थे, रोशनदान से घर के अंदर आया करती थी ये, और आने के बाद अपना घोंसला ही बनाती थी, वहाँ बहुत बार अपने अंडे बच्चे दिया करती थी। छोटे बच्चे थे, इनका आना हमें बहुत शुभ लगता था और ये हमें पॉजिटिविटी दिया करती थी। इसके पोस्टर, इसकी पेंटिंग खूब लगाओ। एक बात आपको बता दूं, ये जो बर्ड्स की पेंटिंग एंड पोस्टर होती है, इसकी कोई दिशा नहीं होती, क्योंकि जितने भी पक्षी होते हैं हर दिशा में अपना बसेरा करते हैं, हर दिशा में उड़ते हैं, हर दिशा में भ्रमण करते हैं। अब इसके बाद आगे चलेंगे, ये देखिए नीलकंठ बहुत शुभ माना जाता है। खास तरीके से आपको पता है कि दशहरे के दिन जिसको इसके दर्शन हो जाते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे उसका तो जीवन बदल गया। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, बहुत अच्छी एनर्जी देने वाला। इसका पोस्टर भी लगाइए अपने घर में। अब यहाँ कलर पे मत जाना कि नीला कलर है तो उसको नॉर्थ में लगाते हैं और लाल कलर है तो साउथ में, नो, वो रूल ये इन पर लागू नहीं होता, क्योंकि जो बर्ड्स होते हैं ये मल्टी कलर होते हैं। इसके बाद आगे आता है हमारा ये एक और, ये देखिए हमिंग बर्ड। इसके जो बर्ड्स होते हैं मिलियंस के हिसाब से जो है ये अपने पंखों को फरफराती है, और इतनी जिस स्पीड से इसके जो है पंख उड़ते हैं, जैसे हिलते हैं, जैसे मूवमेंट करते हैं, इतना जो है वो स्पीड, उस एनर्जी, वो इतनी ज़्यादा एनर्जी होती है कि जो आम तौर पे किसी भी आम इंसान में नहीं हो सकती, छोटे से पक्षी में होती। एनर्जेटिक बर्ड्स के रूप में इसको माना जाता है। इसके बाद आगे आते हैं, ये देखिए क्रेन्स, बहुत अच्छा सीन। आमतौर पे इसको पश्चिम की दीवार पर लगाया जाता है, ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। और वैसे तो किसी भी दीवार पर लगाओ, मैंने आपसे कहा था कोई बुराई नहीं होती। जितने बड़े भोले वाले पक्षी होते हैं सबके सब। इस अब इस पॉइंट पर मत जाना, ये मत सोचना कि ये मछली खाता है तो ये नॉन वेज हो गया, इसको नहीं लगाएं। कितने सारे ऐसे बर्ड्स हैं, मोस्टली 95-98% बर्ड्स ऐसे हैं जो कि जो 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 छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, जो सुंडियाँ होती हैं, उनको खाते हैं, तो नॉन वेज होते हैं ये। लेकिन ये मान के चलना आपके इतने अच्छे दोस्त हैं कि इकोलॉजिकल बैलेंस को बनाए रखने के लिए बहुत बड़ी भूमिका अदा करते हैं। ये बहुत सारे ऐसे हानिकारक जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं उनको भी खा जाते हैं, जो कि इंसान के लिए कंफर्टेबल नहीं होते। मोर, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया।
आपको पता है मोर पंख क्या होता था? हम जब छोटे थे इसका जब पंख कहीं मिल जाता गिरा हुआ, उसको हम अपनी बुक में रख लिया करते थे। लोग बच्चे कहते थे इससे विद्या आएगी। विद्या आती है नहीं आती, पर कम से कम भावना तो पवित्र हो ही जाती है, इतना तो हमें पता है। और ये जो मोर का पंख है, इस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी बहुत पहले, फिर से बनाऊंगा। मोर का पंख जो है कितना लाभकारी होता है, क्यों भगवान कृष्ण अपने सिर पे लगा के रखते थे, और मोर का पंख लेकर के जैसे चंवर झुलाते हैं या कहीं झाड़ा लगाने के काम में आता है, इसके पीछे जो जो साइंटिफिक रीजन होता है, विज्ञान क्या कहता है, कैसे काम करता है वाइब्रेशंस का, इस पर भी वीडियो आगे चल के बनाऊंगा। बट हाँ, अभी की जो बात हमारी चल रही है, मोर का चित्र लगाइए अपने घर में, दीवार पर बनाइए और एंट्रेंस पे बनाइए, सामने जहाँ पर आपका शीशा लगा है उसके आसपास बना सकते हैं। कहीं भी मोर का जो है आप कोई भी चीज़, कोई भी इसका जो है चित्र यूज़ करें, कोई समस्या नहीं है, मत लगा देना गलती से इसको। अब आ गया मैं उस लाइन पर जहाँ से मैंने आपको मना करना था। कोई भी ऐसे वर्ड्स खास तरीके से जो निशाचर होते हैं, जो रात में ट्रेवल करते हैं, इनको जो है लगाना अच्छा नहीं माना जाता। अब रह जाती है बात कंट्रोवर्सी की। कंट्रोवर्सी में जैसे हमने आपको बताया तो पहले जो अच्छे बर्ड्स होते थे, हमने बहुत सारे बर्ड्स दिखाए, चिड़िया दिखाई हमने, कबूतर का लगाइए, वाइट कबूतर वाइट पिजन है, तोते का पोस्टर लगाइए, कितने सारे बर्ड्स उनका लगाइए। लेकिन वो जो नाइट के जितने भी ऐसे मतलब यानी ऐसे बर्ड्स होते हैं जो कि रात में जो है निकलते हैं और मांसाहार करते हैं। मांसाहार के साथ साथ दूसरी बात होती है, ये जो आवाज़ निकालते हैं वो हमें कंफर्टेबल फील नहीं होती। कहते हैं कि लक्ष्मी की सवारी उल्लू होती है, जिस घर में उल्लू का आगमन होता है बहुत ज़्यादा, वहाँ पे धन धान्य समृद्धि बढ़ जाती है। पर एक बात को मत भूलना कि लक्ष्मी जी का जो वाहन है ना, वो उल्लू है। इसका मतलब ये नहीं कि वो जो है दोनों एक दूसरे के पर्याय हैं, बल्कि ये मान के चलना, मेरा ऐसा मानना है कि ऐसा लगता है मुझे कि जिसके पास लक्ष्मी कुछ ज़्यादा ही आ जाए, ज़्यादा ही कृपा कर देती है, तो वो तो उल्लू बन जाता है। यानी उसके जो सोचने का तरीका, डिसीजन लेने का तरीका, जीने का तरीका, वो भी नेगेटिव होना शुरू हो जाता है। इसलिए उन दोनों को साथ साथ रख के देखा जाता है। बहुत सम्मान है हमारे सबके, हमारे हिंदू धर्म में आ, माता लक्ष्मी का। इसके बाद में ये जो चीज़ें होती हैं, आप देखिए इनका जो एक बार देखते हैं, अब मैं आता हूँ उस चीज़ के ऊपर आप कैसे डिसाइड करेंगे। देखिए आपने एक नज़र में देखा तो कोई अच्छा फील नहीं हुआ ना आपको, जो पहले बर्ड्स देखे और ये देखा, दोनों में आपने अंतर देखा, तो ये हमें लगाकर कोई बहुत ज़्यादा खुशी नहीं मिलती है। हम जो अपने जो बर्ड्स के जो फोटो लगाते हैं, पोस्टर लगाते हैं, अपने मन में एक खुशियाँ लाने के लिए, अपने ऑरा बढ़ाने के लिए, टेंशन को ख़त्म करने के लिए। देखिए कौवा, इसको भी आमतौर पर अच्छा नहीं माना जाता। कुछ ऐसे ग्रह होते हैं, राहु केतु शनि मंगल, ऐसे बहुत सारे ग्रह होते हैं जिसमें किसी विशेष पक्षी को पालने की, उसको रखने की या उसके पोस्टर लगाने की सलाह दी जाती है। वो टॉपिक तो अथाह है, उसकी लिमिट कुछ नहीं है। मैंने आपसे कहा था कि कंट्रोवर्शियल टॉपिक है जिस पर मैं आज बात करने वाला हूँ, लेकिन मैं आपको किसी ठिकाने तक पहुँचाऊँगा। आपको मैं इसमें अपना बताऊंगा कि मेरा कैसा मानना है, फैसला तो नहीं बोलूंगा मैं, हाँ मेरा कैसा मानना है, आप मेरी बात पर चलेंगे तो शायद आपको सही पता चल जाएगा। ये देखिए क्रो, कौवा, ठीक है, ध्वनि भी इसकी आपको पता है कि अच्छी नहीं लगती। कोयल और कौवा दोनों के दोनों काले होते हैं और कोयल की जो ध्वनि होती है बहुत मधुर होती है, कौवे की ध्वनि जो है बहुत अच्छी नहीं होती। वो बात अलग कि ये भी बेचारा खत्म होता जा रहा है। श्राद्धों के दिनों में जो है जब हमने देना होता ना, पितरों के लिए कुछ देना होता तो कौवे को ढूंढते रह जाते हैं, कौवा मिलता ही नहीं है, काँव काँव करते रहो, कितना भी करते रहो नहीं मिलता। पक्षी कोई भी बुरा नहीं होता, पर ये देखिए ऐसा ऐसी कोई भी चीज़ जो देखने में सुंदर नहीं लगती है। इसके बाद गिद्ध, वल्चर्स होते हैं, ख़त्म हो रहा है ये भी, इनसे भी हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस ख़राब हो रहा है। पर ये अगर इनका कोई ऐसा फोटो या ऐसा पोस्टर जिसको देखने से आपको डर लगता हो, आपको सुंदर ना लगता हो, तो उसको अवॉइड करना चाहिए, कोई भी पोस्टर किसी भी चीज़ का हो। आगे चलेंगे हम, ये देखिए बैट्स, जिसको बोलते हैं हम लोग चमगादड़, इनकी भी जो तस्वीर होती है, इनकी भी जो फोटो होती है घरों में अच्छी नहीं मानी जाती, इसको भी अवॉइड करना क्योंकि ये भी कोई बहुत सुंदर कैटेगरी की नहीं आती। अब आता है सवाल इस बात का कि भारद्वाज जी आपने बता तो दिए बहुत कुछ, ये ठीक ये गलत ऐसा बता दिया, अब लास्ट में इसका निष्कर्ष निकाल लेते हैं। निष्कर्ष बड़ा आसान है, मैं क्या निकालूंगा निष्कर्ष आपसे ही निकलवाऊंगा आज। निष्कर्ष ये बनता है कि कोई भी फोटो, कोई भी पेंटिंग, कोई भी पोस्टर ऐसा जिसको देखने से आपके मन के अंदर मलिनता आती है, दुख आता है, डर पैदा होता है, छोटे बच्चे देख कर डर जाते हैं, ऐसा कोई भी पोस्टर या पेंटिंग मत लगाना। यहाँ तक कि बहुत बार आपने देखा है कि कई बार सूखे पेड़ पौधों की भी ऐसी पेंटिंग होती है जो देखने में भयावह होती है, उनको भी ना लगाना। और ऐसे बर्ड जो कि देखने में बहुत कोमल लगते हैं, प्यारे लगते हैं, सुंदर लगते हैं, भोले भाले लगते हैं और हमारे घरों में इनका जो है प्रवेश रहा है, उनके पोस्टर ज़रूर लगा लेना। किसी भी दिशा के लिए कोई इसके लिए मनाही नहीं है, पर हाँ कोशिश करना कि excess of everything is bad. पूरे घर में बहुत सारे जो है बर्ड्स की फ़ोटो लगाना अच्छा नहीं माना जाता। मिनिएचर के रूप में आप अपनी सीढ़ी में, कई बार होता है कि आपको बता देता हूँ चलते चलते एक छोटी सी रेमेडी, अगर आपकी सीढ़ी कहीं ऐसी जगह बनी है जहां पर कि नहीं होनी चाहिए या उल्टी घूमी हुई, तो वहां पर भी जो है ये जो बर्ड्स की पोस्टर होती हैं, जो पेंटिंग्स होती है या फूलों की जो जो पेंटिंग होती है, बहुत अच्छा पॉजिटिविटी का काम करती है, नेगेटिविटी हटाती है। एक बहुत अच्छी रेमेडी आपकी सीढ़ी की दीवारों के ऊपर चलती है। साथियों ऐसे ही होता है मेरा वीडियो। मुझे पता है आज आपका मन कह रहा है कि भारद्वाज जी आज तो आपने हमारे दिल को छू लिया, आज तो आपने हमारे दिल की बात कह दी और वो बात कह दी जिसको हम ढूंढ रहे थे बहुत दिन से। ऐसी होते हैं मेरे वीडियो। अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो आपके सामने कोई भी प्रश्न प्रश्न नहीं रहता, उत्तर मिलता है आपको बिल्कुल पूरी तरह से सटीक, लॉजिकल और साइंटिफिक। मुझे उम्मीद है आपने इसको चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया होगा और नहीं किया था, भूल गए थे तो अभी कर लेना ताकि अगला वीडियो आपसे छूट ना जाए। अगला वीडियो बहुत काम का आने वाला है, दो दिन के बाद परसों शाम को आएगा ठीक साढ़े सात बजे, उसको देखना मत भूलना, बिल्कुल नया टॉपिक होगा। तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। नमस्कार, धन्यवाद।